प्रवाड़ा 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 प्रवा सब्द बहुत अच्छा है जिसको बोलते हैं भडू ये जो भडू सब्द है ये भडू सब्द बहुत कमाल का है इसको भडू भी बोलते हैं और भडू भी बोलते हैं भडू और भडू भाड़ा या भडू या भाड़ा की ये लगबग एक ही सब्द हैं तो जो भडू है वो ये जो मुंडण कराने वाले लोग थे, ये सारे के सारे जो भिक्को या भिक्कुणा थे उनको बोला चाता था, ये भडू सब्द बाद में, जब जैसे जैसे उनकी एजूकेशन गई तो ये गाली बन गया और इसको भडू बोलने लगे, भडवा बोलने लगे, भडवे बो बनते, जिनको याद करके एक दूसरे को सुनाया जाता था, भड़क ये काम करते थे, कि वो उनको याद करके और उसके उपदेश भी दिया करते थे, उनको भड़क बोलते हैं, तो ये भड़क और जो ये भडू थे, ये बाद में भडवा और भड़े शब्द बन गे, और जैसे आगी डियाट में हम कहते हैं अच्छा ठीक है तो वो अच्छा की जगे इसको भड़े इस्तमाल करते थे, कहते हैं भड़े, अगर किसी ने कोई बात की तो कहा भड़े, भड़े का मतलब है बहुत अच्छा या अच्छा या बी शौर ये ऐसा होगा, आप बेफिकर हैं भड़े का मतलब वहाँ भी पॉजिटिव हैं तो ये भड़ू या भड़े जो सब्द है या भाड़क सब्द है ये पाली साहिते हैं, बहुत साहिते हैं पुराने समय के बहुत रैस्पेक्टेवल, बहुत इज्जत वाले और बहुत शांदार सब्द रहे हैं चोकि जिनकी जिनका राज का चला जाता है, उनके सारे अच्छे सब्द बाद में गाली बन जाते हैं, ऐसा ही प्रकति है, ऐसा ही नियम है, जब राज बापिस आता है तो ये ही भड़े भड़ू और भाड़क ये सारे सब्द निकलके फिर आ जाएंगे, धन्यवाद हुआता है, तो एस जाएंगे, नजा में ये भी बन जाता उनायवाद आपे प्राइब प्राइब एक दूजर आपी नहां वाईव पिछ प्राइब कर दोर हुआए दोरा है